दोस्तों, आज हम Ransomed movie की कहानी सुनने वाले हैं जो 2023 में आई थी। ये कहानी सच्ची घटना पर आधारित है। लेबनान में इस्लामिक और क्रिश्चियन गुटों के बीच गृह युद्ध में करीब एक लाख सत्तर हजार लोगों की जान चली गई थी और इसके राजधानी बेरूत में विदेशी लोगों का अपहरण करना एक आम सी बात बन गई थी। और दोस्तों, ये समय है इकतीस जनवरी उन्नीस सौ छियासी, बेरूत, लेबनान। सड़क के किनारे बीच है, कुछ बच्चे फुटबॉल खेल रहे हैं। सड़क पर एक कार जा रही है, तभी उस गाड़ी को आगे से खड़ी कुछ गाड़ियां रोक देती है और जो इंसान इसमें बैठा है उसे निकलने के लिए बोला जाता है। वो बाहर आता है और कहता है कि मैं साउथ कोरिया का डिप्लोमेट हूँ, पर वो उसकी बात नहीं सुनते और उसे किडनैप कर लेते हैं और कार के डिक्की में डालकर वहाँ से चले जाते हैं। इस बात से साउथ कोरिया में काफ़ी हल्ला होता है, आखिर डिप्लोमेट को किडनैप किया गया है। इसके बाद हम ली मिंजुन को देखते हैं। ये भी एक डिप्लोमेट है, ऑफिस में काम करता है, पर आज थोड़ा नाराज है, इसलिए कि उसके होते हुए उससे तीन साल जूनियर डिप्लोमेट को प्रमोशन दे करके लंदन भेजा जा रहा था। ये भी यूएस जाना चाहता था, पर इसे मिडिल ईस्ट भेजा जा रहा था, इराक, जहां वो जाना नहीं चाहता था। टेंशन में वो रात तक ऑफिस में अकेला बैठा हुआ था, पर करता क्या, घर तो जाना था। जाते हुए अपने कलीग को जो भी गिफ्ट मिले थे उसे वो गुस्से से जमीन पर फेंक देता है। वो जैसे ही ऑफिस से निकल रहा था कि उसे कॉल आता है। वो कॉल अटेंड करता है तो दूसरे तरफ से बस ठक ठक की आवाज़ आती है कई बार। ये एक कोड लैंग्वेज है जिसे मिंजुन पकड़ लेता है। दोस्तों, ये वही ऑफिसर था जिसे किडनैप किया गया था लेबनान में। इस कॉल के तुरंत बाद मीटिंग बुलाई जाती है, क्योंकि उस ऑफिसर के किडनैप हुए आज करीब एक साल हो गए थे। अब इन लोगों को डाउट था कि वो सच में जिंदा है या नहीं, तो ये डिसाइड करते हैं कि हम इस काम को अनऑफिशियली करते हैं, हम सरकार को तभी बताएंगे जब हम खुद कंफर्म हो जाएंगे। पर बात थी कि लेबनान जाएगा कौन, वहां स्थिति बहुत खराब थी। अब मिंजुन को बोला जाता है वहां जाने के लिए। वो कहता है कि जूनियर को भेजो जिसको प्रमोशन दिया है, पर ऑफिसर उसे मना लेते हैं। एक नियम यहाँ ये भी है कि जो कॉल को सुनता है काम उसी को करना पड़ता है, और इसके काम के लिए मिंजुन को कार्टर से मिलना था, जो सीआईए में काम कर चुका था और मिडिल ईस्ट के मामलों में एक्सपर्ट था। मिंजुन उससे मिलने जाता है। कार्टर एक तेज दिमाग का आदमी, वो अपने बातों से मिंजुन को फंसाने की कोशिश करता है, पर मिंजुन भी अपने काम का बेहतरीन नॉलेज रखता था। उसकी बातों से कार्टर इम्प्रेस हो जाता है। कार्टर कहता है कि मिस्टर ओ को खोजने में मैं मदद करूंगा, मगर क्या ये काम ऑफिशियली है? तब मिंजुन कहता है कि नहीं, ये अनऑफिशियली है। तब कार्टर कहता है कि देखो, मैं एक बिजनेसमैन हूँ और अगर तुम अपना पर्सनल काम मुझसे करवाना चाहते हो तो तुम्हें इसके लिए फीस देनी पड़ेगी। तब मिंजुन उन्हें कहता है कि अगर किसी की जान बचाना आपके लिए एक बिजनेस है तो उनमें और आप में क्या फ़र्क है? फिर भी आप मुझे उसके जिंदा होने का एक सबूत दीजिए तो मैं मिनिस्ट्री से बात करूंगा। मिंजुन के ऑफिसर को भी मिस्टर ओ के जिंदा होने के सबूत चाहिए थे।
तभी वो इस काम को ऑफिशियली कर सकते थे और पैसों का इंतजाम कर सकते थे। कार्टर ने हाई सेतु नाम के एक आर्ट डीलर से बात करने के लिए कहा, जिसने इससे पहले भी कई किडनैपिंग केस में अच्छा तरह से काम किया है। ली मिंजुन के ऑफिसर उसे हिसायतु से मिलने के लिए भेजते हैं। ये वहां जाता है, उनसे मिलता है। साइतु ने उससे कहा कि कार्टर ने मुझे सब कुछ बता दिया है कि आप सभी मिस्टर ओ को खोज रहे हैं। मैंने अपने आदमी को लेबनान में लगा दिया है। मिस्टर ओ सचमुच जिंदा है। मिंजुन उन्हें कहता है कि ताजुब की बात है कि आज तक उन्होंने कोई फिरौती नहीं मांगी। साइतु कहते हैं कि उन्हें एक जापानीज समझ करके उठा लिया गया था, पर जब मालूम चला कि वो कोरियाई हैं तो वो हैरान थे। पर उसी समय उनके गुट दो भाग में बट गए और वो ये भूल गए कि मिस्टर ओ उनकी कैद में है। अब उन्हें छुड़ाना है तो करीब 50 लाख डॉलर लगेंगे, जिसमें 10% हमारा सर्विस चार्ज होगा, और अगर मोल भाव करने की कोशिश करेंगे तो हो सकता है कि वो उनका हाथ पैर काट दे। ये सब सुनने के बाद मिंजुन उन्हें एक मैगजीन के कवर पर कुछ लिख कर देता है और कहता है कि मुझे एक ऐसी फ़ोटो चाहिए जिसमें वो ये मैगजीन लेकर के खड़े हैं। वो उनके जिंदा होने का प्रूफ चाहता था। एक दिन डिप्लोमेट का ऑफिस में वहाँ की खुफिया एजेंसी KCIA के डायरेक्टर वहाँ आते हैं। उन्हें इस बात का गुस्सा था कि अभी तक ये केस उनके पास क्यों नहीं आया और अब तो पैसे देने की भी बात हो रही है। वो सबसे पूछते हैं कि पैसे लेके कौन जाएगा, क्योंकि सभी जानते थे कि वहाँ जाने का मतलब खतरे को मोल लेना है। उन्होंने कहा कि हमारे पास एजेंट्स हैं जो ये काम कर सकते हैं। तभी कमरे के बाहर से मिंजुन कहता है कि मैं पैसे लेके जाऊंगा। ये सुनते ही उसे मीटिंग में बुलाया जाता है और पूछा जाता है कि क्या तुमने कभी गन पकड़ी है और अगर गोलियां चली तो कहीं भाग तो नहीं जाओगे। तब इसने जवाब दिया कि सर मैं अपने आप को प्रूफ करने नहीं जा रहा हूँ, बल्कि जिस समय फ़ोन पर वो कोड मुझे मिला मैं समझ चुका था कि ये काम मुझे ही करना है, अपनी काबिलियत पर करना है। KCI के डायरेक्टर हालांकि उन्हें अच्छा तो नहीं लगा ये कहते हुए, पर उन्होंने कहा कि इस लड़के में दम है। उनके जाने के बाद सभी डिप्लोमेट ली मिंजुन की तारीफ करते हैं, क्योंकि कोई नहीं चाहता था कि केस KCI को मिल जाए। इस मौके पर ली मिंजुन ने अपने ऑफिसर से कहा कि सर मेरा एक सपना है कि मैं यूएस में रह करके अपने देश की सेवा करूं। तब उन्होंने कहा कि ठीक है, तुम ये काम करके वापस आओ और यूएस जाओ। इसके बाद वो साइतु से मिलता है, उसे 25 लाख डॉलर देता है। वो एक पेपर पर साइन करके ली मिंजुन को देता है। तो साइतु ने कहा कि अगर हम इतने पैसे वहां लेके गए तो हो सकता है कि एयरपोर्ट पर रोक लिया जाए और उनसे वो पैसे ले लिया जाए, ऐसा हो चुका है। साइतु उसे एक पेंटिंग देता है जिसकी कीमत 25 लाख डॉलर था। वो एयरपोर्ट पर किसी को देना था।
साइतु कहता है कि आज से तीन दिन बाद तुम्हारी वापसी की फ़्लाइट है, पर वो तभी होगा जब बाकी के साढ़े सत्ताईस लाख डॉलर मुझे मिल जाएंगे। ये कहता है कि ठीक है। मिनजुन बेरूत पहुंचता है, पर वहाँ के सिक्योरिटी वाले को खबर मिल जाती है कि कोई कोरियाई मिस्टर ओ को छुड़ाने के लिए पैसे लेकर आ रहा है, तो वो उसे खोजने लगते हैं। थोड़ी देर में वो ली मिनजुन को खोज भी लेते हैं और उसके बैग को चेक करते हैं, पर उन्हें कुछ मिलता नहीं है। बस एक पेंटिंग थी, लेकिन कोई दूसरी पेंटिंग थी, उन्हें कुछ नहीं मिलता। वो गुस्से से वहां से चले जाते हैं। एयरपोर्ट पर एक और सिक्योरिटी वाला था जो इशारे से उसे अंदर बुलाता है। हालांकि जो लोग चेक कर रहे थे वो उस पर नज़र बनाए हुए थे। वो उसे अंदर जाते हुए देख लेते हैं। वो समझ जाते हैं कि कुछ तो है। वो उसकी तरफ भागते हैं, मगर अभी वो थोड़ा दूर थे। ये तुरंत अंदर जाके पहले उसे वो पेंटिंग देता है। उसके ऊपर एक दूसरी पेंटिंग इसने लगा रखी थी जिसके कारण वो बच जाता है। पेंटिंग पाते ही वो मिनजुन को 25 लाख डॉलर दे देता है। वो पैसे को बैग में भरकर वहां से तुरंत निकल जाता है और ये पेंटिंग को अपने पास रख लेता है। इसके निकलते ही वो लोग भी वहां आ जाते हैं जो उसे पकड़ना चाहते थे, पर मिनजुन जल्दी से सड़क पर चल जाता है और एक टैक्सी के अंदर चला जाता है और उसे तुरंत वहां से निकलने के लिए कहता है। हालांकि ये लोग भी वहां चले जाते हैं और गोलियां चलने लगती है, पर टैक्सी वहां से निकल जाती है। कुछ दूर जाने के बाद टैक्सी ड्राइवर अपनी गाड़ी से बाहर निकल जाता है और मिनजुन को कहता है कि तुम भी बाहर निकलो, और वह कहता है कि मैं तुम्हें और लेके नहीं जा सकता, तुम्हारी वजह से आज मैं मरते मरते बचा। मिनजुन कहता है कि देखो, मैं अपने देश के लिए बहुत ज़रूरी काम कर रहा हूँ, तुम भी एक कोरियाई हो और तुम मुझे कैसे मना कर सकते हो। पर वो नहीं मानता है। तब इसने कहा कि मैं तुम्हें इसके अच्छे पैसे दे सकता हूँ। उसने उसे सौ डॉलर निकाल कर दिया। पैसे देखकर उसका मन बदल गया। उसका नाम किम पानसू था। मिंजुन ने कहा कि मुझे एक ऐसी जगह लेके चलो जहां पर मैं इंटरनेशनल कॉल कर सकूं। किम उसे एक ऐसी जगह लेके जाता है। मिंजुन अपने ऑफिसर को सारा रिपोर्ट देता है और वो कहता है कि वो पहुंच गया और एक ड्राइवर है जो उसकी मदद कर रहा है। उन्होंने खुद कहा कि वो कहीं किम पानसू तो नहीं है। इसने कहा कि हाँ। तब उन्होंने किम से बात की और उसे मिंजुन की मदद करने के लिए कहा। किम इससे पहले कोरियाई एम्बेसडर का ड्राइवर था, पर मिंजुन के ऑफिसर ने मिंजुन को यह भी कहा कि आदमी तो काम का है, पर ये पैसे के लिए कुछ भी कर सकता है, तो इस पे बहुत ज़्यादा भरोसा नहीं करना। इसके बाद वो वहाँ से निकल जाते हैं। किम को पेट्रोल भराना था, पर वहाँ बहुत सारे लोग बंदूक लेके सभी गाड़ियों को चेक कर रहे थे, पर किम थोड़ा चालाक था। वो उन लोगों से बात कर लेता है और पेट्रोल भरा कर वहाँ से जैसे ही वो निकलने वाला होता है कि वहाँ एक गाड़ी में बॉम्ब ब्लास्ट हो जाता है। ये तुरंत गाड़ी को लेकर के वहाँ से भागता है और आगे जाकर रुकता है। किम बहुत डर गया और अब वो जाने के लिए मना करता है, पर फिर ये उसे पैसे का लालच देता है, पर इस बार वो कहता है कि ठीक है।
तुम मुझे यूएस का वीज़ा दिलवा दो, पर इसके लिए मिंजुन उसे मना करता है, ये कहकर कि ये मैं नहीं कर पाऊंगा। तब उसे वो 300 डॉलर पर मनाता है। इधर दूसरे गैंग को पता चलता है कि बेरूत में लेन देन होने जा रहा है। अब वो उनको खोजने लगते हैं क्योंकि सभी को पैसे चाहिए थे। किम पांसो मिंजुन को उस जगह पर पहुंचा देता है जिसके पास मिस्टर ओ किडनैप थे, जहां उनकी मुलाकात करीम से होती है। वो डिलीवरी तुरंत देना चाहता था। उसने कहा कि चलो मिस्टर ओ के पास और जल्दी यहाँ से निकल जाओ। मिंजुन ने सोचा कि वाह, काम तो बड़ा जल्दी हो गया। किम पांसु वहाँ से जाना चाहता था, पर मिंजुन उसे रोक लेता है। उसने कहा कि मैं तुम्हारा यूएस का वीज़ा बना दूंगा। मिंजुन को उस जगह पर अकेले डर लग रहा था। ये सब लोग जब मिस्टर ओ से मिलने जाते हैं तो रास्ते में किसी दूसरे गुट के लोग इन पर हमला कर देते हैं। इस हमले में वो मिस्टर ओ को पकड़ लेते हैं और उन्हें अपने साथ लेके चले जाते हैं। इस बात से मिंजुन परेशान हो जाता है, पर करीम उसे कहता है कि मैं तुम दोनों को किसी सेफ जगह पर पहुंचा देता हूं और हम मिस्टर ओ को खोज निकालेंगे। अब ये दोनों एक कमरे में आराम करने चले जाते हैं। रात का समय था। किम ने खिड़कियों पर गद्दे रख दिए ताकि अगर गोली चले तो उससे वो बच सके। फिर ये दोनों जमीन पर सो जाते हैं। मिंजुन तो सो जाता है, पर किम यानी वो ड्राइवर नहीं सोता। वो मिंजुन के सोने का वेट करता है। उसकी नज़र उसकी बैग पर थी जिसमें पैसे थे। जैसे ही मिंजुन सो जाता है, ये धीरे से उसका बैग खोलता है और सारे पैसे निकाल कर अपने बैग में भर लेता है और वहाँ से चला जाता है। थोड़ी देर बाद गोलियां चलने की आवाज़ आती है। मिंजुन उठ जाता है। उठकर सबसे पहले वो अपने पैसों को देखता है, पर पैसे तो थे ही नहीं। वो समझ गया कि ये किम का काम है। वो बाहर देखता है तो जो सिक्योरिटी वालों ने उसे एयरपोर्ट पर रोका था वो वहाँ पर आ जाते हैं। जब तक कि वो ऊपर आते, इसने गेट लगाया और खिड़की से बाहर निकल गया और खिड़की के साइड में खड़ा हो गया ताकि कोई उसे देख ना पाए। जब वो ऊपर लटका हुआ था तो उसकी नज़र नीचे जाती है। किम अभी उसके पैसे लेकर भाग नहीं पाया था क्योंकि उसके गाड़ी के टायर में कुछ प्रॉब्लम हो गया था। ये इशारे से उस पर गुस्सा होता है और उसे रोकने के लिए बोलता है, पर किम देखता है कि अरे बाप रे, अब क्या करे। वो तुरंत गाड़ी स्टार्ट करता है और वहां से चल देता है। ये जिस पाइप को पकड़ कर लटका हुआ था वो टूट कर नीचे गिर जाता है और ये भी नीचे गिर जाता है। ये उसके कार के पीछे भागता है। फिर वो एक दूसरे आदमी की कार लेकर किम का पीछा करने लगता है क्योंकि बिना पैसों के वहां कुछ भी नहीं हो सकता था। अब किम आगे आगे और ये उसके पीछे। थोड़ी देर बाद ये उसे पकड़ लेता, पर मिंजुन की कार एन वक्त पर खराब हो जाती है और किम पैसे लेकर निकल जाता है। अब ये किसी सुनसान रास्ते में अकेला था, हर तरफ अंधेरा। तभी कुछ खूंखार कुत्तों के झुंड इसे घेर लेते हैं। ये सोचा कि अब क्या करे। ये तुरंत गाड़ी के अंदर चला जाता है और सब तरफ से शीशे बंद कर लेता है। थोड़ी देर बाद कुत्ते वहां से चले जाते हैं, पर सिक्योरिटी वाले खोजते हुए उसे वहां पहुंच जाते हैं।
फिर ये कार से निकलकर वही कुछ पत्थरों में छुप जाता है। वो लोग आते हैं, उसे खोजते हैं, क्योंकि उन्होंने देखा कि कार तो वहाँ खड़ी है, लेकिन उन्हें कुछ कुत्ते दिखाई देते हैं। उन्हें लगा कि शायद वो वहाँ से चला गया है। तब उन्होंने उसके कार को बम से उड़ा दिया और वहाँ से चले गए। इधर किम पैसे लेकर अपनी गर्लफ्रेंड के पास जाता है, पर वो इससे ज़्यादा समझदार थी। वो उसे बहुत सुनाती है कि तुम इतने नीचे कैसे गिर सकते हो, तुम्हारे इस काम की वजह से दो फैमिली बर्बाद हो जाएगी, किसी की जान चली जाएगी। वो कहती है कि तुम पैसे लेकर अभी यहाँ से चले जाओ। तब किम भी सोचता है कि उसने अच्छा नहीं किया। वो सारे पैसे को लेता है और एक पानी की बोतल लेकर वहाँ से निकल जाता है मिंजुन को खोजने के लिए। उसे उसकी कार तो मिल जाती है जिसे उड़ा दिया गया था। चलते चलते सुबह हो जाती है। तब जाकर उसे मिंजुन रास्ते पर चलता हुआ दिखाई देता है। ये जाकर उसे रोकता है। पहले तो ये उस पर गुस्सा होता है। वो पत्थर उठाकर किम को मारना चाहता था। उसने कहा कि जब तुम्हें पता था कि ये पैसे किस लिए हैं तब भी तुमने चोरी की, वो सब मुझे जान से मार देते। पर फिर किम ने उसे समझाया कि मुझसे गलती हो गई, मैंने हमेशा पैसे की दिक्कत देखी है और इसलिए मैं ये कर बैठा। पर अब और मिंजुन को पैसे भी मिल गए थे। अब दोनों ने फैसला किया कि वो करीम से मिलेंगे। दोनों करीम के चेक पोस्ट पर जाते हैं। सभी गुटों का अपना अपना एरिया था। करीम ने उन्हें अपने पास बुलाया और कहा कि उन्हें मिस्टर ओ मिल गए हैं, वो बाहर एक कार के डिक्की में हैं। इसके बाद मिंजुन करीम को 25 लाख डॉलर देता है। फिर दोनों बाहर जाते हैं उस कार के पास जिसमें मिस्टर ओ को रखा गया था। जब वो डिक्की खोलते हैं और मिस्टर ओ को देखते हैं तो उन्हें बहुत बुरा लगता है। वो बहुत बुरे स्थिति में थे, बिल्कुल डरे हुए, वो रो रहे थे। उन्हें बुलाने पर वो कोई रिप्लाई नहीं कर रहे थे। फिर मिंजुन ने उस कोड का इस्तेमाल किया जो उन्होंने फ़ोन पर उसे दिया था। तब कहीं जाकर उन्होंने पहचाना कि ये कोई अपना है। दोनों उन्हें वहाँ से दूसरी जगह पर लेके जाते हैं। उन लोगों के जाने के बाद दूसरे गैंग के लोग भी वहाँ खोजते हुए पहुँचते हैं और गाड़ी को खाली देखकर कार पर ही गोलियाँ बरसाने लगते हैं। इधर मिंजुन एक सेफ जगह पर मिस्टर ओ को रखे हुए था। करीम के लोग भी वहाँ थे। मिंजुन उनके बेटे की फ़ोटो और ड्राइंग उन्हें दिखाता है। किम भी उनसे बात करता है। वो किम को भी जानते थे। वो मिंजुन को थैंक्स कहते हैं क्योंकि उसने अपना वादा निभाया। ये सब चल ही रहा था कि दूसरे गुट के लोग उसे उस जगह पर भी खोजते हुए आ जाते हैं, पर उन्हें वो आते हुए बहुत दूर से देख लेते हैं तो वो वहाँ से निकल जाने में कामयाब हो जाते हैं। इधर कोरिया की सरकार उन्हें बाकी पैसे देने से मना कर देती है। उन्हें ऐसा लगा कि अगर लोगों को ये पता चलेगा कि सरकार उन लोगों से सौदेबाजी कर रही है तो हो सकता है ये उनकी छवि के लिए ख़राब हो। उनका कहना था कि जब वो जॉर्डन क्रॉस कर लेंगे तब उन्हें पैसे दिए जाएंगे। हालांकि मिंजुन के ऑफिस वाले सरकार से बात कर रहे थे कि उन्हें पैसे दे देने चाहिए।
नहीं तो वो उन्हें मार देंगे। पर उनके लिए एक जान का कोई महत्व नहीं था और वो ऐसा इसलिए कह रहे थे क्योंकि किम ने एक बार पैसे लेकर भाग जाने की कोशिश की थी, इसलिए वो मिंजुन पर ट्रस्ट नहीं कर रहे थे। इधर बेरूत में ये करीम के अड्डे पर सेफ पहुंच जाते हैं। पहुंचने के बाद करीम मिंजुन से कहता है कि इसके प्लान को कैंसिल कर दिया गया है, तुम्हारी सरकार ने पैसे देने से मना कर दिया। मिंजुन कहता है कि ये नहीं हो सकता। करीम कहता है कि हाँ ये गलत तो है, पर ऐसा ही हुआ है, अब हम तुम्हें प्रोटेक्ट नहीं करेंगे। तब मिंजुन कहता है कि ठीक है, क्या मैं एक कॉल कर सकता हूँ? करीम उसे फ़ोन करने के लिए लेके जाता है। मिंजुन अपने ऑफिस में बात करता है तो वो भी उसे कहते हैं कि हम यहाँ से कुछ नहीं कर सकते हैं, तुम वहाँ से अकेले आ जाओ। ये उदास हो जाता है। फिर ये किसी को टेलीग्राम करता है और वहाँ से निकल जाता है। कोरिया में जितने भी डिप्लोमेट थे इसके ऑफिस के, हालांकि वो पूरी कोशिश कर रहे थे कि दोनों वहाँ से सेफ आ जाए और सरकार पैसे दे दे। इसके लिए उसके ऑफिस के सारे स्टाफ ने अपने तीन महीने की सैलरी दे दी। उन सब का अपने ऑफिसर से कहना था कि सर कल हमें भी कहीं जाना हो सकता है, हम इस भरोसे पर जाते हैं कि कुछ होने से सरकार हमारी मदद करेगी, नहीं तो कोई भी अपनी जान खतरे में क्यों डालेगा। इधर बेरूत में करीम मिंजुन को दो गन देता है और कहता है कि जल्दी से यहाँ से निकल जाओ, तुम्हारे लिए यहाँ रहना अब नामुमकिन है। करीम के चेहरे से लग रहा था कि वो उसे ऐसे छोड़ना तो नहीं चाहता था, पर वो अकेले बिना पैसे के कुछ भी नहीं कर सकता था। मिंजुन फैसला करता है कि वो बाय रोड बॉर्डर क्रॉस करेगा। किम कहता है कि मैं भी आप लोगों के साथ चलूँगा ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। वो वहाँ का लोकल था और उसे वहाँ का सब कुछ पता था और ये भी कि उसे यूएस का वीज़ा चाहिए था। पर मिंजुन कहता है कि यार मैं तुम्हें यूएस का वीज़ा नहीं दिला पाऊँगा। ये सुनकर किम थोड़ा अपसेट होता है, पर वो कहता है कि ठीक है कोई बात नहीं, पर मैं यहाँ से जाना चाहता हूँ। मैं यहाँ इलीगल तरीके से आया था और इसलिए मैं फ़्लाइट नहीं पकड़ सकता हूँ। मैं चाहता हूँ कि आखिरी बार मैं अपनी माँ से मिल सकूँ। किम का जाना तय हो गया। अगली सुबह किम अपनी गर्लफ्रेंड से मिलने जाता है। मिंजुन और मिस्टर ओ एक सेफ जगह पर थे, पर सुबह दूसरे गुट वाले लोग वहां पहुंच जाते हैं। इन दोनों को हर घर में खोजने लगते हैं। मिंजुन को यह पता चल जाता है। वो मिस्टर ओ को छत के रास्ते से लेकर भागने की कोशिश करने लगता है। वहां से जाना आसान नहीं था। एक बार तो लगा कि दोनों पकड़े जाएंगे, पर सही समय पर किम भी वहां आ जाता है जो उसकी मदद करता है। पहले तो मिंजुन मिस्टर ओ को छत से उतारता है, यहाँ उसे गोली लग जाती पर वो बच जाता है। फिर ये सब कार में भागने लगते हैं। किम अच्छे से कार चला रहा था, बहुत सारी कारें इसके पीछे थी, पर ये पतली पतली गलियां लेकर गुजर रहा था और उन्हें चकमा दे रहा था।
ये सिलसिला बहुत देर तक चलता है। एक गली में तो ये फंस भी गए थे, पर फिर किसी तरह वहाँ से निकल गए। पर फिर आगे जाकर इनकी कार पलट जाती है। वहाँ ये सब पकड़े जाते हैं, पर ठीक समय पर करीम वहाँ आ जाता है, जो इन सबको प्रोटेक्ट कर रहा था। उसने कहा कि कोरिया से पैसा आ गया है, तुम दोनों को यूएन के जहाज में जाना होगा, जल्दी करो। मिंजुन करीम से कहता है कि क्या एक एक्स्ट्रा सीट का इंतज़ाम हो सकता है हम तीनों के लिए, पर उसने कहा कि नहीं, मुझे केवल दो के ही ऑर्डर है। जब ये जा रहे थे तब किम का चेहरा उतर जाता है। करीम ने उससे कहा कि तुम ठीक से रहना, तुम्हारी जान को खतरा है। मिंजुन उसे छोड़कर नहीं जाना चाहता था, पर उसे कुछ रास्ता नहीं दिख रहा था। फिर वो किम को कहता है कि तुम मेरे साथ चलो, मैं मैं किसी ना किसी तरह तुम्हारे लिए सीट का इंतज़ाम जरूर करूंगा। ये सुनकर किम खुश हो जाता है और ये सब एयरपोर्ट पहुंच जाते हैं। मिंजुन अपने नाम वाली सीट किम को दे देता है और किम को अंदर जाने के लिए कहता है। मिंजुन ने अपनी सीट किम को दे दी। जब किम को यह पता चला तो वो उससे लड़ पड़ा। वो छोड़कर नहीं जाना चाहता था, वो रोने लगा। पर मिंजुन फैसला कर चुका था कि अब वो बाद वाली फ़्लाइट से आएगा, जो शायद उसके लिए आसान नहीं था और वो ये जानता भी था, पर अभी जो वो कर रहा था शायद ये करना सही था। मिस्टर ओ और किम फ्लाइट पर चढ़ जाते हैं। मिंजुन अगले फ्लाइट के लिए टिकट काउंटर से टिकट ले लेता है, पर वहीं उसे सिक्योरिटी वाले पकड़ लेते हैं और उसे लेके जाने लगते हैं। पर उसी समय मिंजुन के हाथ में एक बैग था, जिसे वो बॉम्ब बॉम्ब कह कर सारे लोगों के बीच में चला जाता है और फिर रुक जाता है। बहुत सारे जर्नलिस्ट भी वहाँ थे बाहर के देशों के। वहाँ मिंजुन कहता है कि मैं एक कोरियाई डिप्लोमेट हूँ, यहाँ के सिक्योरिटी वाले मुझे इलीगल तरीके से गिरफ्तार करना चाहते हैं, इसके बाद हो सकता है कि मैं गायब हो जाऊँ। ये कहकर वो बैग छोड़ देता है और सिक्योरिटी वाले उसे पकड़ लेते हैं। उसने ऐसा इसलिए किया कि सबका ध्यान उस पर जा सके और ये बात अखबार में छप सके। मिस्टर ओ और किम कोरिया पहुंच जाते हैं और वहां वो अपने फैमिली से भी मिल लेते हैं। मिंजुन को एक महीने बाद कोरिया की सरकार छुड़ा लेती है। बाद में जो 25 लाख डॉलर करीम को मिले थे वो कार्टर ने दिए थे, ना कि कोरियाई सरकार ने। और इसका सबसे बड़ा कारण ली मिंजुन खुद था, जिसने कार्टर को टेलीग्राम लिखा था, जिसमें लिखा था प्लीज। मिंजुन कोरिया वापस चला जाता है, जहां जाकर वो किम से मिलता है और दोनों मिलकर खुश हो जाते हैं। दोस्तों ये कहानी यहीं ख़त्म हो जाती है। कार्टर के पैसे जो हेज ने दिए थे उस समय की कोरियाई सरकार ने उस पैसे को नहीं दिया। इस केस की जानकारी दो हज़ार सैंतालीस तक पब्लिक नहीं की जा सकती। दोस्तों कहानी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।